Hello friends, welcome to SH Fashion World. आज मैं आपके लिए बहुत ही ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन लेकर के आई हूँ और इसको देखिए मैं Border पर button patti पर आप बना सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। इसको बनाने के लिए आपने थ्री के मल्टीपल में फंदे रखनी है, तीन से गुणा करके आपको फंदे रखने हैं, जैसे तीन छः नौ इस तरह से आपको फंदे रखने हैं। मैंने यहाँ पर नाइन स्टिचेस कास्ट ऑन किए हैं और देखिए आप इसको फुल cardigan के ऊपर बना सकते हो। तो चलिए अब हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। पहली रो सीधी तरफ से, रो वन राइट साइड से पहला फंदा सीधा उतारा। यहाँ पर मैंने एक ही स्टिच रखा है तो उसको मैंने सीधा उतार लिया। अगर आप ज्यादा रखना चाहते हो तो आप यहाँ पर ज्यादा फिर प्लस कर लीजिएगा, उतने आप प्लस कीजिएगा। तो देखिए पहला फंदा सीधा उतार लिया। फिर यहाँ पर देखिए हम धागे को घुमाएंगे, धागे को घुमाएंगे, फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे, एक फंदा सीधा बना लिया, फिर धागा आगे लाया, फिर यहाँ पर फिर से धागे को घुमाएंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, वन टू। अब ये एक स्टिच छोड़कर यहां से फिर से हम अपना रिपीट स्टार्ट करेंगे। तो फिर से देख लीजिए धागा पीछे ले गए, इसको यूं घुमाया, एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर धागा आगे लाया, इसको यूं घुमाया, फिर दो फंदे उल्टे बनाएंगे। सारी रो हमने यही तीन फंदे रिपीट करते जाना है। जाली डालते हुए फंदा सीधा बनाना है, फिर जाली डालते हुए फंदे दो फंदे उल्टे बनाने हैं। सारी रो आपको इसी तरह से ही कंप्लीट करनी है। लास्ट में देखिए दो फंदे हैं तो दोनों को यहाँ पर सीधा बना लेंगे इस तरह से। अब आ जाइए रो टू पर, रॉन्ग साइड से दूसरी रो उल्टी तरफ से। तो इसमें देखिए पहला फंदा हमने उल्टा उतार लिया, उसके साथ एक और फंदा हम यहाँ पर उल्टा बना लेंगे, धागा पीछे ले गए, दो फंदे सीधे बनाएंगे। जो यहाँ पर देखिए राइट साइड से उल्टे बनाए थे दो फंदे, वो रॉन्ग साइड से सीधे हो जाएंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ। अब जो सीधा फंदा था, यहाँ पर जो सीधा फंदा बनाया था उसके आसपास हमने जाली डाली थी, तो इन तीनों फंदों को हमने उल्टा बनाना है। वन टू और जाली वाले फंदे को इस तरह से बनाएंगे, थ्री, तीन फंदे उल्टे, दो सीधे। अब यही हम रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे जिसमें हमने जाली डाली थी और एक फंदा बीच में सीधा था। इन तीनों को हमने इस तरह से देखिए उल्टा बनाना है। लास्ट में आपके पास एक फंदा बचेगा, इसको आपने उल्टा बना लेना है इस तरह से। अब आ जाइए रो थ्री पर, राइट साइड से थर्ड रो सीधी तरफ से पहला फंदा सीधा। अब यहां पर देखिए ये जाली डाली थी, ये भी जाली है, ये भी जाली है, ये सीधा फंदा है। इन तीनों को हमने सीधा बनाना है, वन टू थ्री, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ। अब ये जो दो फंदे हम उल्टे बना रहे थे इनको हम यहाँ पर उल्टे ही बनाएंगे, दो फंदे उल्टे। अब देखिए सारी रो हमने इसी तरह से ही कंप्लीट करनी है। ये जो देखिए शुरू का एक स्टिच है इसको छोड़कर यही हम ये जो पांच फंदे हैं यही पूरी रो में रिपीट करेंगे। तो फिर से देख लीजिए धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, धागा आगे, दो फंदे उल्टे। इसी तरह से आपको सारी रो बनानी है। लास्ट में देखिए दो फंदे हम दोनों को सीधा बना लेंगे। अब आ जाइए रो फोर पर, रॉन्ग साइड से फोर्थ रो उल्टी तरफ से। तो इसमें देखिए क्या करेंगे, पहला फंदा उल्टा उतारा, उसके साथ एक और फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे ले जाएंगे। अब दो यहाँ पर आपको सीधे फंदे दिख रहे हैं तो इनको हम सीधे बनाएंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ। अब ये जो देखिए हमने तीन फंदे यहाँ पर सीधे बनाए हैं, जो हमने जाली डाली थी सीधे फंदे के आसपास, तीन फंदे जो हम सीधे बना रहे थे राइट साइड से, इन तीनों का अब हमने एक फंदा बनाना है। तीन फंदों का एक फंदा बना देंगे। तो जो फंदे हमारे देखिए फर्स्ट रो में बढ़ते हैं वो यहाँ पर फोर्थ रो में फिर पूरे हो जाते हैं। तो आप देखिए ये जो शुरू के दो फंदे हैं इनको छोड़कर यही हम रिपीट करेंगे। दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू, धागा अपनी तरफ, और तीन फंदों का एक फंदा हमने बनाना है। ये देखिए इस तरह से हम तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। तो सारी रो आपको इसी तरह से कंप्लीट करनी है। लास्ट में एक फंदा बचेगा, इसको आपने उल्टा बना लेना है। तो अब देखिए ये जो चार रो है यही हमने रिपीट करते जाना है। अब यहाँ से फिर से हम रो वन डालेंगे, रो वन से लेके रो फोर तक ही कंटिन्यू करते जाएंगे। आपको इसमें थोड़ा सा डिजाइन दिख रहा होगा, मैं दिखाती हूँ। जैसे जैसे हम इस डिजाइन को बनाते जाएंगे डिजाइन हमारा कुछ इस तरह से बनता जाएगा। डिजाइन बहुत ही प्यारा बनता है ये भी। ये देखिए मैंने इस तरह से button patti के ऊपर और ये नीचे Border के ऊपर ये बनाया है, तो कितना प्रीटी लग रहा है। उसमें एक और खास बात है, इसमें आपको बटन होल बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए इस तरह से बटन होल आपके अपने आप ही बन जाते हैं। सो इस तरह से देखिए रो वन से लेके रो फोर तक ही आपको कंटिन्यू करना है। कैसा लगा डिजाइन प्लीज एक कमेंट करके जरूर बताइएगा। चाहे तो अपने फुल cardigan पर बनाइए या इस तरह से देखिए आप इसको। और ये लूज भी नहीं पड़ता है, जैसे आप बोलते हो कि ये लूज तो नहीं होगा, लटकेगा तो नहीं, तो ये नहीं लगेगा वैसा। आप बना करके जरूर देखिएगा, बट पहले छोटे से पैटर्न में बना के देखिएगा, तब आपको अच्छे से क्लियर फिर हो जाता है किसी भी sweater में डालने से पहले। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।